नमस्कार सिंग्रा एडवांस एजूकेशन के यूटूब चैनल पर आपका पुने स्वागत है पहले मैंने आपको अक्षर या वर्ण किसे कहते हैं पर ये दिया था आज हम आपको अक्षर या वर्णों के प्रकार क्या होते हैं उसके बारे मैं बताएंगे यदि आपने पहला भाग नहीं देखा है तो उसे भी देखें और आज के भाग को भी अंत तक देखें अक्षरों के प्रकार व्याकरण की दस्टी से अक्षर प्रकार के होते हैं हम प्रति दिन कुछ नुकुछ करते हैं पढ़ते हैं देखते हैं लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं जिनके बारे में हमें सठीक जानकारी प्राप्त नहीं होती उसी को बैग्यानिक दस्टी से और पुस्तकों के आधार पर जो सत्य है, जो सही है वो जानकारी देने का मैं प्रयास आपको करूँगा द्क्रण की द्थिते एक्षर प्रकारके होते हैं 930 प्रफर्र मे ए-ए-ऊ-उ-ब्लें,1111 31 जो हैं वह मारे स्वर्र है इसके बाद 2017 जिसको हम कहते हैं जिसका क्लेवेक हमें अनुनासिक के रूप में करना पड़ता है कहीं-कहीं उसको हम अनुस्वर कहते हैं और उसके बाद विसर्ग आहा इसका विसर्गों का प्रयोग अधिकानसताहा संस्क्रत भासा में होता है उसके बाद हमारे वेंजन है और संयुक ताक्षन है शत्रग्या ये कवर्ग के पाँच अक्षर है चवर्ग के पाँच अक्षर है टवर्ग के पाँच अक्षर है तवर्ग के पाँच अक्षर है पावर्ग के पाँच अक्षर है यवर्ग के पाँच अक्षर है इन के अतिरिक्त अगला जो होता है इन में हम कभी-कभी थोड़ा सा गड़वर कर जाते हैं इसको बोलने में अंतिम अक्षर जो होता है इसको मैंने पिछली बार भी अब बताया था ये वा है ये या है ये अना है तीनों अक्षरों का उचारण अलग है और अलग होने के कारण इनको अलग ही उचारण करना चाहिए तीनों को अना न के लिए हम इनको संयुक्त अक्षर बोलते हैं इसके साथ ही हम कभी-कभी हमारे अक्षरों के उप्षारन स्थल के आधार पर भी हम नहीं को से उच्छारन करते हैं उस आधार पर भी इनके प्रकार हैं जिनको मैं अगले भाग में आपको बताऊंगा यदि आपने हमारे इस चैनल को देखा है पसंद आया है तो सब्सक्राइब करें और कोई सुझाव हो तो उसे भी देने का कस्ट करें नमस्कार जैसा कि मैंने कहा था और ये ज्रम नग्पर प्रकारर प्रोड़ाँ प्रकारद कर्सियर माग्पकर जोले स्यक्टे अटक्ताःंड़ा ओता बीक हो फटताष पसंद क्षक्प्रा प्रकार स्चू बाला करूमाटkeit पिर नमस्क्वाटर शन्तव एब कर था र both-डप्र और आक्टेसं कि द paper एपक्